Subscribe my YouTube channel, Engineersatya. Subscribe my YouTube channel, Engineersatya.
जय हिंद। आज हम देखेंगे जनरल साइंस के टॉप 25 क्वेश्चन जो कि कंपटीशन एग्जामिनेशंस के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो ये जनरल साइंस का टॉप 25 का पार्ट नंबर
चौदह।
रहेगा। तो चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर एक से। पहला क्वेश्चन कह रहा है, वनस्पति शास्त्रियों के अनुसार स्थल पर सर्वप्रथम आने वाले पौधे समान थे।
वनस्पति शास्त्रियों के अनुसार स्थल पर सर्वप्रथम आने वाले जो पौधे थे वो मॉस तथा उनसे संबंधित पौधों के समान थे।
दूसरा कह रहा है किसके द्वारा विटामिन शब्द दिया गया? तो फंक द्वारा विटामिन शब्द दिया गया। जो विटामिन के खोज करता है वो फंक हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, वो कह रहा है कॉपर सल्फेट का जलीय घोल प्रकृति में अम्लीय होता है क्योंकि लवण में होता है। तो लवण में क्या होता है? उस लवण में हाइड्रोलाइसिस होता है, जिसके कारण कॉपर सल्फेट का जलीय घोल जो है अम्लीय होता है। क्वेश्चन नंबर चार देख लेते हैं, वो कह रहा है यदि केशनली का व्यास दुगना कर दिया जाए तो उसमें चढ़ने वाला द्रव की सतह की ऊंचाई क्या होगी? वो आधी रह जाएगी, क्योंकि अगर केशनली का व्यास जितना बढ़ाते जाएंगे उसमें चढ़ने वाले द्रव की जो हाइट है वो डिक्रीज होती रहती है। पाँच है, किस एक कारण से हरगोविंद खुराना प्रसिद्ध हुए थे? तो जीन संश्लेषण के लिए हरगोविंद खुराना जी प्रसिद्ध हैं। यकृत में भविष्य के लिए कौन सा विटामिन भंडारित होता रहता है? तो विटामिन ए है वो विकृत में भविष्य के लिए भंडारित होता रहता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन कह रहा है यशद लेपन क्या होता है? जो यशद लेपन है वो लोहे पर जस्ता चढ़ाने की प्रोसेस को यशद लेपन कहा जाता है। नेक्स्ट है, ताप पर गैस की एक निश्चित मात्रा के लिए दाब या घनत्व का मान नियत रहता है। यह निष्कर्ष किस नियम से निकाला गया? बॉयल के नियम से यह निष्कर्ष निकाला गया कि ताप पर गैस की एक निश्चित मात्रा के लिए दाब या घनत्व का मान नियत रहता है। क्वेश्चन नंबर नाइन देख लेते हैं, वो कह रहा है कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? जो कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन है वो स्लाइडेन तथा स्वान ने किया था। कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन स्लाइडेन तथा स्वान ने किया था। क्वेश्चन नंबर टेन है, किससे खसरा रोग फैलता है? तो वायरस से खसरा रोग जो है वो फैलता है, वायरस से खसरा रोग फैलता है। नेक्स्ट है, वृक्ष की आयु वर्षों में किस प्रकार निर्धारित की जाती है? जो एनुअल वलय होते हैं उनके द्वारा वृक्ष की आयु निर्धारित की जाती है, जिनको हिंदी में वार्षिक वलय कहते हैं। वार्षिक वलयों की संख्या के आधार पर किसी भी वृक्ष की आयु निर्धारित की जाती है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, विद्युत इस्त्री, हीटर, केतली आदि के तत्व किसके बने होते हैं? तो नाइक्रोम के बने होते हैं इस्त्री, हीटर, केतली इत्यादि के तत्व।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्थिर दाब पर गैस का आयतन परम ताप के समानुपाती होता है, यह किसका नियम है? यह चार्ल्स का नियम है कि स्थिर दाब पर गैस का आयतन परम ताप के समानुपाती होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है क्वेश्चन नंबर चौदह, जब किसी वस्तु को ठंडा किया जाता है तब उसके अणुओं की चाल कैसी होती है? वो घट जाती है। जब किसी वस्तु को ठंडा किया जाता है तो उसके अणुओं की जो गति है वो घट जाती है, चाल घट जाती है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह कह रहा है स्टील की गोली पारे में तैरती है, क्यों? क्योंकि जो पारे का घनत्व है वो स्टील से ज़्यादा होता है। स्टील की गोली है पारे में तैरती रहती है क्योंकि पारे का जो घनत्व है वो ज़्यादा होता है एज पर कंपेयर स्टील, तो इसलिए स्टील में तैर, स्टील की गोली क्या है वो तैरती रहती है, जबकि पानी में डूब जाती है। पानी में क्यों डूब जाती है? क्योंकि पानी का जो स्पेसिफिक ग्रेविटी है, जो घनत्व है वो कम होता है एज कंपेयर स्टील। वायुदाब मापी की रीडिंग में अचानक गिरावट का आना मौसम के बारे में क्या जानकारी देता है? इससे क्या होगा? मौसम तूफानी होगा, तूफान आने के चांस रहते हैं। वायु दाब मापी की रीडिंग में अगर अचानक से गिरावट आ जाए तो मौसम में तूफान आने के चांस रहते हैं। कौन उत्प्लावकता से संबंधित वैज्ञानिक थे? जो आर्किमिडीज हैं जिन्होंने सिद्धांत दिया था उत्प्लावकता से संबंधित है। इनके सिद्धांत के अनुसार
जब कोई वस्तु किसी द्रव्य में पूर्ण या आंशिक रूप से डुबाई जाती है तो उस वस्तु के भार में आई कमी उस वस्तु द्वारा हटाए गए द्रव्य के भार के बराबर होती है।
जब किसी बोतल में पानी भरा जाता है और उस उसे जमने दिया जाता है तो बोतल टूट जाती है। क्यों? क्योंकि जमने पर पानी क्या है फैलता है, इसके वॉल्यूम जो है जमने पर बढ़ता है। चार डिग्री तक तो डिक्रीज होता है, लेकिन चार डिग्री के बाद जो वॉल्यूम है वो इंक्रीज होने लगता है, जिससे कि बोतल टूट जाती है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी कह रहा है जल की सतह पर लोहे के टुकड़े न तैरने का क्या कारण है? तो लोहे द्वारा विस्थापित जल का भार लोहे के भार से कम होता है, या दूसरे शब्दों में कह सकते हैं जो स्पेसिफिक ग्रेविटी है पानी की वो कम होती है, लोहे की ज़्यादा होती है। ट्वेंटी वन क्वेश्चन कह रहा है दो रेल पटरियों के मध्य जोड़ पर एक छोटा सा स्थान क्यों छोड़ा जाता है? क्योंकि धातु गर्म होने पर फैलती है तथा ठंडी होने पर संकुचित होती है। एक्सपेंशन के कारण जब दो पटरियों को जोड़ा जाता है तो उनके बीच थोड़ी जगह छोड़ दी जाती है, क्योंकि जो स्टील है उसमें थर्मल एक्सपेंशन होता है। नेक्स्ट है डेसिबल क्या है? तो डेसिबल है वो ध्वनि की इकाई है। डेसिबल ध्वनि को मापने की इकाई जो है वो डेसिबल है। तेईस है क्षितिज के समीप सूर्य एवं चंद्रमा के दीर्घवृत्ताकार दिखाई देने का क्या कारण है? तो अपवर्तन है। क्षितिज के समीप सूर्य एवं चंद्रमा के दीर्घवृत्ताकार दिखाई देने का कारण अपवर्तन है। ट्वेंटी फोर क्वेश्चन है तांबा मुख्य रूप से विद्युत चालन के लिए प्रयोग किया जाता है, क्यों? क्योंकि इसकी जो विद्युत प्रतिरोधकता है वो निम्न होती है। Question number twenty five and last question कह रहा है एसआई पद्धति में ऊष्मा का मात्रक क्या है? जो एसआई पद्धति में ऊष्मा का मात्रक है वो जूल होता है।